हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ज़रूर याद दिलाना चाहूँगा, आज के दिन भी बहुत सारे आप लोगों को वीडियोस यहाँ पे मिल जाएंगे सीखने के लिए। किसी भी वीडियो को स्किप मत करना, बहुत सारे वीडियो आप तक नहीं पहुँचे लिंक के इशू के कारण, तो जितने भी वीडियोज़ हैं उनके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड अगेन इस वीडियो में हम लोग देखा जाए तो सबसे पहले कल के दिन के इंपॉर्टेंट स्टॉक कौन से वो देखने चाहेंगे एंड उसी के साथ साथ फोकस में कौन से स्टॉक रहेंगे वो भी देखना है। प्लस बुल्स एंड बियर्स कहाँ पे खेल सकते हैं, कंपनी के नंबर्स भी कुछ कम आ चुके हैं तो वो भी कौन से स्टॉक है वो भी हम लोग को देखने हैं। तो ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स की लिस्ट है जिसको हम लोग को यहाँ पे स्टडी करना है। कोई भी स्टॉक इंट्राडे के लिए ट्रेडिंग करने के लिए कोई मेरा रिकमेंडेशन यहाँ पे नहीं है। सो चलिए सबसे पहले हम लोग शुरुआत यहाँ पे करेंगे कि यहाँ पे कल के दिन के बुल्स मतलब अच्छी खासी तेज़ी कौन से स्टॉक यहाँ पे पकड़ सकते हैं। सबसे पहले आपका फोकस यहाँ पे रहना चाहिए न्यूरेका लिमिटेड। हाल ही में आईपीओ आया था इस कंपनी का, 1700 का ये स्टॉक अभी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो न्यूरेका लिमिटेड इस कंपनी को ज़रूर अपने फोकस में यहाँ पे आप लोगों ने कल के दिन यहाँ पे सेट करके रखना चाहिए। Then अगर हम लोग बात करें तो Rain Industries, yes Rain Industry की बात करें, थोड़ा सा यहाँ पे नेट स्लो है, ओपन हो जाएगा, ठीक है, हो गया। सो रेन इंडस्ट्रीज़ की बात करें, यहाँ पे फ्राइडे के दिन तो लगभग सवा दो साढ़े टू पॉइंट फोर थ्री परसेंट या फिर हम कह सकते हैं ढाई परसेंट लगभग यहाँ पे तोड़ दिया गया था। तो हम कह सकते हैं कल के दिन यहाँ पे अच्छी खासी तेज़ी की उम्मीद बहुत ज़्यादा है। 259 का ये स्टॉक हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो रेन इंडस्ट्री के ऊपर आप लोग यहाँ पे फोकस कल के दिन के लिए ज़रूर स्टडी करने के लिए यहाँ पे रख सकते हो। Then दोस्तों अभी अभी जैसे मैंने वीडियो यहाँ पे बनाया था कि विनाती ऑर्गेनिक्स केमिकल सेक्टर की one of the favourite stock आप चाहो तो ऐसा भी बोल सकते हो। अभी केमिकल सेक्टर ही वैसा है। प्लस अगर हम लोग यहाँ पे कहें तो कंपनी के नंबर, जैसे मैंने कहा कि इस कंपनी के नंबर से रिलेटेड डिटेल वीडियो आ चुका है दोस्तों, आप जरूर देख लेना। बहुत ही शानदार नंबर देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। नंबर में थोड़ा सा ये है कि year on year and quarter on quarter थोड़ा सा साइड में आप लोगों को देखने को मिलेगा, बट ओवरऑल कंपनी के जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही शानदार देखने को मिल रहा है। ये भी कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए बहुत बढ़िया है। मिड कैप से हम लोग इसको होल्ड कर रहे हैं, अब ये लार्ज कैप बन चुकी है या आगे भी बहुत बड़ी कंपनी यहाँ पे बन सकती है। सो विनाती ऑर्गेनिक्स भी कल आप लोगों के रडार के ऊपर यहाँ पे जरूर रहना चाहिए। कल के दिन अगर ये गिर भी गया बाय डिफॉल्ट, फिर भी आप लोगों ने इनफैक्ट वहाँ पे ज़बरदस्त बाइंग करनी चाहिए, बट शायद से तेज़ी के चांसेस यहाँ पे रह सकते हैं। Then next company आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये है, एट हंड्रेड रुपी के आसपास ये स्टॉक हम लोग को यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ज़रूर यहाँ पे ये जो एनर्जी से रिलेटेड हम लोग को एनर्जी एंड मिनरल्स लिमिटेड की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें सरदा, तो इससे रिलेटेड कल आप लोगों ने यहाँ पे फोकस रखना है। आठ सौ रुपये का ये स्टॉक है, यहाँ पे तेज़ी के चांसेस हम लोग को कल यहाँ पे बनते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे देख सकते हैं फार्मा से जुड़ी हुई कंपनी है, यहाँ पे हम लोग को देखने को मिल रही है। सौ रुपये का ये स्टॉक है। सो कल के दिन भी ये कंपनी ज़रूर अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख लेना। कुछ कंपनी के नंबर हम लोग को अच्छे भी देखने को यहाँ पे मिले हैं। सो इसके चलते ये सारा डेटा भी अगर आप चाहो तो फोकस में यहाँ पे रख सकते हो। सो ये सारे स्टॉक आप लोगों ने यहाँ पे कल के दिन पे स्टडी करने, जहाँ पे शायद से BULL हम लोग को हावी होते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। उनके पास अच्छा खासा रीजन भी है, नंबरिंग बहुत अच्छी खासी आ चुकी है। Then Jindal capital की बात करें तो पंद्रह रुपये का स्टॉक है, शायद से कल के दिन अपर सर्किट के पूरे चांसेस यहाँ पे इस कंपनी में बन सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो और एक आप लोगों को कंपनी देखने को मिल जाएगी, Nagpur power and industries limited. Bombay stock exchange के ऊपर ही ये स्टॉक अवेलेबल है। सो फिफ्टी रुपी के आसपास चलने वाला स्टॉक कल के दिन शायद से सर्किट भी यहाँ पे दिखा सकता है। सो ज़रूर आप चाहो तो इसके ऊपर भी फोकस यहाँ पे रख सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे इंटरनेशनल कन्वेयर्स की अगर हम लोग बात करें, बीएसई से ही जुड़ा हुआ ये स्टॉक है, कोई एनएससी के ऊपर मिलेगा नहीं, तो ज़रूर इस कंपनी के ऊपर फोकस रखना। खा, खास करके अगर आप देखोगे तो फ्राइडे के दिन ये स्टॉक अच्छा कर रहा था, then suddenly ऐसे ज़बरदस्त क्रैश आ गया एंड नॉर्मल यहाँ पे चला है। बट शायद से ऐसा लगता है कि यहाँ पे कल के दिन एक अच्छा खासा बाउंस बैक हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकता है। कंपनियाँ बहुत छोटी है, कोई भी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की भी सलाह यहाँ पे नहीं है, इसे तो मैं कोई रिकमेंडेशन सलाह देता नहीं हूँ, बट स्टिल अगर आप चाहो तो इन कंपनीज को सिर्फ स्टडी करने के लिए यहाँ पे कवर कर सकते हो। लोअर सर्किट वाला स्टॉक, येस, यहाँ पे लोअर सर्किट हम लोगों को देखने को मिला था, एस के पी सिक्योरिटीज़ आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। कल के दिन शायद से लोअर सर्किट अनलॉक यहाँ पे हो सकता है, अपर सर्किट के भी चांसेस आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। सो ज़रूर इसमें अगर आप लोग फंसे रहेंगे, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न, तो आप देख सकते हो कोई भी इन्वेस्टमेंट वाला स्टॉक किसी भी नज़र से लग नहीं रहा है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे अप्स एंड डाउन्स वाला खेल ही चलता है। सो इन द केस अगर आप लोग यहाँ पे अटके रहेंगे तो कल अपर सर्किट शायद से यहाँ पे आ सकते हैं या फिर इस हफ्ते अपर सर्किट यहाँ पे लग सकता है। सो ज़रूर आप चाहो तो वहाँ पे एग्जिट के प्लानिंग यहाँ पे मतलब रख सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे हम कह सकते हैं पेपर से जुड़ी हुई एक कंपनी है, तो इसको भी ज़रूर सर्च कर लेना कल के दिन के लिए। यहाँ पे भी अच्छी खासी तेज़ी के चांसेस हम आप लोगों को यहाँ पे देखने को भी मिल सकते हैं। सो इनके पास एक अच्छा खासा रीज़न है, हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं इंट्राडे मत कर लेना। मैं अगेन यहाँ पे कह रहा हूँ, बहुत सारे स्टॉक्स में आप लोगों को गैप अप ओपनिंग भी यहाँ पे देखने को मिल सकती है। हमें सिर्फ अच्छे नई कंपनीज के बारे में यहाँ पे स्टडी करनी थी, उससे रिलेटेड कुछ स्टॉक्स अभी हम लोग यहाँ पे देख चुके हैं। Then अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो कल के दिन ऐसे कौन से स्टॉक है जहाँ पे बियर्स हम लोग को यहाँ पे हैमरिंग करते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं, क्योंकि उनके पास भी सॉलिड रीजन है। तो शायद से I D F C first bank, ये एक ऐसी बैंक है जहाँ पे हम लोग को प्रेशर देखने के चांसेस बहुत ज़्यादा मिल सकते हैं। I D F C first bank की अगर मैं बात करूँ, क्वार्टर वन के नंबर्स भी सामने आ चुके हैं। डबल लॉस देखने को मिल रहा है, डबल लॉस या फिर ट्रिपल लॉस भी कह सकते हैं। नंबर वन जो नुकसान है I D F C first bank का वो है प्रोविजनिंग, थ्री फोल्ड प्रोविजनिंग यहाँ पे हो चुकी है। यस, मैं नंबर यहाँ पे पढ़ चुका हूँ, सिक्सटी थाउजेंड की प्रोविजनिंग है, ऑब्वियसली रुपीज इन लैक्स करोड़ की बातें होगी। सो सिक्सटी थाउजेंड की जो प्रोविजनिंग थी वो अभी इस वक्त वन एट्टी तक जा चुकी है। सो थ्री फोल्ड प्रोविजनिंग है, मतलब ये बैंक प्रिज्यूम करते कि जिनको उन्होंने लोन दिया था उनका बिजनेस बहुत ही स्ट्रगल कर रहा है एंड आगे जाके ये बैंक बहुत ज़्यादा लॉस भी यहाँ पे कर सकते हैं। इसलिए पहले ही उन्होंने इस वक्त के प्रॉफिट में से यहाँ पे बहुत ज़्यादा लॉस दिखा दिया as in the form of provisioning. Actual loss नहीं है, प्रोविजनिंग है। कल अगर जितना भी पैसा वापस मिलता है वो रिवर्स भी हो जाएगा। बट इसी प्रोविजनिंग के चलते सेकंड नुकसान वाला पॉइंट ये है कि बैंक के जो प्रॉफिट है वो आप लोगों को लॉस में देखने को मिल जाएगा। एंड थर्ड अगर बात करें बैंक के एनपीएस भी यहाँ पे शूटअप हो चुके quarterly and yearly also. So तीन तीन नेगेटिव न्यूज़ है, तो इस नेगेटिव न्यूज़ को शायद से कल अच्छी तरीके से प्ले भी किया जा सकता है। मैं कोई आप लोगों को अगेन कह रहा हूँ, शॉर्ट करके आगे बढ़ो, कोई रिकमेंडेशन नहीं मेरा, but H D F C first bank के ऊपर आप लोग जरूर यहाँ पे फोकस रख सकते हो। कल शायद से यहाँ पे अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग भी आप लोगों को देखने के चांसेस मिल सकते हैं। अभी देख लेते हैं कि कल क्या होता है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें यूनिकेम लैबोरेटरीज लिमिटेड 333 का ये स्टॉक है, यहाँ पे भी गिरावट के चांसेस आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं। तो ये कुछ स्टॉक्स है जो कि आप लोग कह सकते हैं, रिजल्ट के चलते भी आप लोग फोकस। बात करें तो कौन से स्टॉक के ऊपर फोकस रखना है, तो सबसे पहला मेरा तो फोकस रहने वाला है I R C T C के ऊपर। यस दोस्तों, I R C T C के ऊपर तो डेफिनेटली डेफिनेटली फोकस, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि यहाँ पे कल स्प्लिट से रिलेटेड जो न्यूज़ सामने आई है, कंसीडर करेंगे या नहीं वो तो बात की बात है, बट ज़रूर एक पॉजिटिव मोमेंटम तो यहाँ पे ज़रूर क्रिएट होने के चांसेस बन सकते हैं। सो I R C T C तो सबसे पहले रडार के ऊपर रहेगा। Then Bajaj health care के ऊपर भी आप लोगों ने फोकस रखना है, यहाँ पे भी सेम सिचुएशन देखने को मिल रही है। Then अगर हम लोग बात करें बजाज इलेक्ट्रिकल के ऊपर फोकस रखना है, 91% के डिलीवरीज देखने को मिले, तो आए, आते समय कंपनी के नंबर भी रहेंगे, तब शायद से कुछ अच्छा चीज़ें हो सकती है, तो इसके ऊपर फोकस रखना है। Then टाटा, टाटा नहीं, टेक महिंद्रा की अगर मैं बात करूँ, टेक महिंद्रा आप देख सकते हैं, मैंने वीडियो भी बनाया था यहाँ पे कि T C S, H C L Tech, Infosys, इनको भी अच्छा तरीके से ये टक्कर दे सकता है, किसमें, फाइव जी में। एंड अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे 7% की तेजी, क्योंकि कंपनी के नंबर बहुत ही शानदार देखने को मिले हैं। Then H I L limited के ऊपर नजर रखनी है, क्योंकि इनके नंबर्स आप लोगों ने देखे होंगे 140% की जंप देखने को मिली है। हालांकि इसमें से मैक्सिमम काम ऑलरेडी हो चुका है, ग्यारह बारह परसेंट की तेजी देखने को मिली है because of number during the market ही देखने को मिले हैं। स्टिल स्टडी करने के लिए आप लोग जरूर इसको अभी यहाँ पे कवर कर सकते हो। Then C D S L के नंबर्स भी बहुत शानदार देखने को यहाँ पे मिले हैं। सो, इसके ऊपर भी आप लोगों का नज़र ज़रूर यहाँ पे होना चाहिए, बहुत ही शानदार कंपनी है। Then TATA MOTORS से पॉजिटिव खबरें आप लोगों ने देखी होगी, 5 खबरें भी मैंने इससे रिलेटेड वीडियो भी बनाए। सो, इन सारे स्टॉक्स के ऊपर आपका फोकस रहना चाहिए। डॉक्टर लाल पाथ लैब बहुत ही शानदार नंबर दिखाने के बावजूद यहाँ पे ज़बरदस्त तोड़ दिया जा चुका है। सो, यहाँ पे कितनी गिरावट यहाँ पे हो सकती है, इससे रिलेटेड आप लोगों ने यहाँ पे इसके ऊपर भी फोकस यहाँ पे रखना चाहिए। स्टॉक बहुत ही शानदार है, लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो। सो, दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट स्टॉक थे सारे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिए हैं। जाते जाते इतना ही कहना चाहूँगा, कोई भी स्टॉक को एज अ रिकमेंडेशन मत पकड़ लेना। ट्रेडिंग के लिए किसी भी स्टॉक को यहाँ पे मतलब एक्टिविटी के लिए यहाँ पे पक-, पकड़ना आप लोगों ने यहाँ पे नहीं है। हालांकि I R C T C के और अगर आप पोजिशनल ट्रेड का विचार यहाँ पे कर रहे हो तो इससे रिलेटेड मैं ऑलरेडी डिटेल वीडियो बना चुका हूँ, जहाँ पे दोनों पॉजिटिव नेगेटिव साइंस मैंने आपको बता दिए हैं। सो फिलहाल इस वीडियो को यहीं पे रोकना चाहूँगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।